स्वागत है आप सभी का CLAT and other law entrance examinations के इस चैनल पे। मैं हूं एडवोकेट विजेंद्र सिंह चौधरी और आ गया हूं फिर से आप लोगों के लिए लेके। आज है मंडे और तारीख है 9 October. बहुत ही इंपॉर्टेंट Current Affairs और बहुत ही करंट के अंदर भी एक चीज बहुत important, that is international affairs. आप लोग बहुत दिनों से इसराइल फलस्तीन वाला कंसर्न जो है उसको देखते आ ही रहे हैं, लेकिन आज कुछ इंपॉर्टेंट Current Affairs के अंदर हम इंटरनेशनल रिलेशंस को बहुत इंपॉर्टेंटली देखेंगे। क्या इशू है, कहां से स्टार्ट हुआ है और कहां पे जा रहा है, ये सब कुछ आज डिस्कस करने वाले हैं। Suhani ji, Mangal ji, Ruchi, Ritanshu, Mrinali, Sana, fun for life, Sahil, Palak, Pratibha, Simran, Subhi, Sneha, Suraj, Jyoti, Madhumita, Meet, Ruchi, Simran, fun for life, everybody यार, very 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 warm welcome. I hope सभी का संडे अच्छा गया होगा, सभी ने एग्जाम भी दिया होगा और बहुत अच्छा दिया होगा, राइट। सो संडे जा चुका है, मंडे आ चुका है, वीक की शुरुआत है जो अब हो चुकी है। तो मैंने आपको क्या कहा था, जो भी बच्चा अब तैयारी कर रहा है उसके लिए एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, एंड that is आपका वीक स्टार्ट हो गया है। Today is the start of your week. Please हर बच्चा ये मेक श्योर करेगा, एवरीबडी फ्रॉम मंडे नाउ, आज मंडे है, फ्रॉम मंडे टू सैटरडे आप लोग आज ही अपना पूरा प्लान तय करेंगे कि मंडे से लेके सैटरडे तक को आप कैसे पढ़ाई करने वाले हैं। ये पूरा प्लान आपका होना चाहिए और इस पूरे प्लान को संडे को आप खुद रिव्यू करेंगे और फिर चेक करिए कितना टारगेट लिया था और उस टारगेट को अचीव कर पाए कि नहीं कर पाए। आज मंडे है, कसम खा के अपने दिल पे हाथ रख के आज हर बच्चा अपना प्लान तय करेगा कि मैं मंडे से लेके सैटरडे तक ये ये सारे टॉपिक्स हैं जिनको मैं अच्छे से पढ़ूंगा, इस टॉपिक के अंदर ये पढ़ना है। ये पूरा प्लान आप आज तय करेंगे। देखिए टुकड़ों में जब आप आगे बढ़ेंगे बेटा तो आसान होगा बढ़ना, जब आप एक साथ बड़े पहाड़ पे चढ़ेंगे तो आपके लिए थोड़ा सा मुश्किल होगा। टुकड़ों में तोड़ दीजिए, इन्हें सप्ताहों में तोड़ दीजिए, वीक्स में तोड़ दीजिए, अपनी प्रिपरेशंस को आसान हो जाएगी। It is my humble request and advice to everybody, ठीक है। सो इस वीक का प्लान आप लोगों के पास में आज होना चाहिए, ठीक है। चलिए शुरुआत करते हैं आज के सबसे पहले और इंपॉर्टेंट चीज की, वो है आपका एक you know मैं स्टार्ट ही हमेशा एक मोटिवेशन के साथ करता हूं, एंड द मोटिवेशन इज संघर्ष प्रगति का आमंत्रण है। जो प्रगति है वो आमंत्रण की तरह देती है आपको संघर्ष। बहुत जने हैं जो संघर्ष से जूझ जाते हैं और पीछे भाग जाते हैं, उनके लिए है ये। जो इसे स्वीकारता है उसका जीवन निखर जाता है, और जो इस संघर्ष को जो स्वीकार लेता है, जिसे पता है कि यह संघर्ष आज है, कल यह संघर्ष मेरे लिए सुख बन जाएगा, वो जरूर आगे बढ़ जाता है। लेकिन कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जिन्हें पिताजी के पैसे दिख रहे होते हैं, या फिर उन्हें उस समय अपने दोस्तों की मस्ती दिख रही होती है, उन्हें अमीर दोस्तों की कार दिख रही होती है, उन्हें अमीर फ्रेंड्स के कपड़े दिख रहे होते हैं, लेकिन यह नहीं पता आपको कि अगर आज आपने संघर्ष किया तो ये सुख कल आप अपने आप को और अपने आने वाली पीढ़ियों को जरूर दे पाएंगे। तो आज का संघर्ष कल का सुख है और आज का सुख कल का संघर्ष है। आपके ऊपर डिपेंड करता है आज संघर्ष करके आगे की पूरी जिंदगी सुख में जीना है या आज सुख सुख में जी के आगे पूरी जिंदगी भर संघर्ष करना है। इसी के साथ आगे बढ़ता हूं और पहली न्यूज बहुत ही इंपॉर्टेंट है, and that is very very important, Israel air strikes pound Gaza as death toll climbs. देखिए, ये किसी भी तरीके से हम नहीं कह सकते कि वायलेंस जो है वो किसी भी तरीके से सही हो सकता है, ठीक है। और अभी हमने जिस तरीके का you know video देखा, मैंने कल देखा, तो ऐसे मुझे इतना इतना अजीब लगा कि लोगों की क्या सोच हो गई है और क्या हमारा समाज बढ़ता जा रहा है, किस तरफ जा रहा है, समझ के बाहर है ये सारी बातें। एक आपके दो देशों के बीच की एक लड़ाई है जहां पे कौन पिस रहा है, वहां पे पिस रही हैं आज की आने वाली पीढ़ी की लड़कियां, जो बूढ़ी हो गई हैं वो औरतें और बच्चे, ये सबसे ज्यादा परेशान है। और इसके पीछे कल वीडियो देखा जहां पे एक लेडी को, एक विमेन को जो है नेकेड करके उसके ऊपर कपड़े हटा के और उसके साथ में फिर बंदूकों को लहरा रहे हैं और कह रहे हैं देखिए ऐसा हमारे साथ हुआ, आज अब हम भी यही करेंगे। तो क्या हुआ आपके साथ और क्या नहीं हुआ, ये तो बहुत लंबी कहानी है, लेकिन क्या ये एक तरीका है जिस तरीके से आप ये बताना चाहेंगे? क्यों? क्योंकि अगर इस तरीके से बताने लगे तो आप पीछे ही पीछे चलते जाएंगे। कभी सौ साल का कोई दिलासा देगा, कभी कोई पचास साल का देगा, कभी कोई पांच सौ साल का देगा। लेकिन आज के टाइम पे ह्यूमैनिटी को बचाना जरूरी है। आज मैं आपको पूरी हिस्टोरिकल कॉन्सेप्ट्स क्लियर करूंगा इस पूरे वॉर के पीछे कि क्या रीजन है जिसके कारण से ये वॉर आप और हम देख रहे हैं, उसका क्या बेसिक रीजन है, वो आज आप लोगों के साथ में मैं यहां पे डिस्कस करने वाला हूं। ठीक है भाई, चलिए तो कुछ फैक्ट्स मैं आपको समझाऊं उससे पहले आपके सामने एक मैप लेकर आता हूं। इस मैप को आप लोग समझेंगे तो आपको शायद थोड़ा सा आसान हो जाएगा ये पूरा का पूरा इश्यू समझना। देखिए, पहले तो एक लाइक बटन दबा दीजिए ताकि मेरे को पता चल जाए। हाँ, जल्दी से लाइक बटन दबा के मुझे बता दीजिए कि आप सब लोग जुड़ चुके हैं मेरे साथ में। Everybody is live right now with me. मुझे ऐसा नहीं लगना चाहिए कि आप सिर्फ मोबाइल में चला के बैठ गए हैं अलग। तो जल्दी से एक लाइक बटन दबा के बता दीजिए कि I am here. So this is basically the map which we were talking about. आप इस मैप के अंदर देखेंगे ये इजराइल है बेटा, ठीक है, आपके सामने वन सेकेंड यार क्या हो रहा है, हाँ, so this is your Israel. और आपको पता है इजराइल जो है, ये जो एरिया है, ये ये जो एरिया है यहां पे ये जेरूसलम है, जहां पे डिस्प्यूटिव अभी आप लोग देखते हुए आ रहे हैं, लगातार आप लोग जो है न्यूज में भी सुनते हुए आ रहे हैं और सारी चीजों में देखते आ रहे हैं। This is West Bank and यहां पे जो मैंने रेड किया हुआ है यह है बिल्टअप पैलेस्टीनियन एरिया, ठीक है, जो भी रेड दिख रहा है आपको ये ये पैलेस्टीनियन एरिया है जो कि इन्होंने बिल्टअप किया है, और ये पैलेस्टीनियन सिविल कंट्रोल एरिया है। ये जो एरिया है ये सिविल कंट्रोल एरिया है जहां पे सिविलियंस रह रहे हैं पैलेस्टीनियन, ठीक है। ये इजराइल और ये पूरा डिस्प्यूटिव एरिया। अब बात करता हूं हिस्टोरिकली, तो सबसे पहली बात करते हैं हम इजिप्ट, सॉरी अगर हम बात करते हैं इजराइल की और हम बात करते हैं फिलिस्तीन की, तो बात है initially at the state of 19 1917 की। कब की है बेटा? 1917 से जो है ये डिस्प्यूट जो है अराइज हुआ है। अब क्या है कि जो इजराइल है बेटा, यहां पे क्या है, ज्यूस है, ठीक है, ज्यूस जो है इस इस कम्युनिटी के लोग यहां रहते हैं। वहीं पे अगर मैं बात करूं पैलेस्टीन, तो ये बेसिकली मुस्लिम डोमिनेटेड है। क्या है? मुस्लिम डोमिनेटेड है। ओके, अब ये जो डिस्प्यूट अराइज हुआ, इस डिस्प्यूट के अंदर सारा का सारा जो इशू था वो किसका था? बाउंड्रीज एंड एरियाज का, राइट। और इस डिस्प्यूट के अंदर अगर मैं बात करूं कि कॉन्कर था, तो ब्रिटिशर्स जो थे ये यहां पे रूल कर रहे थे, ठीक है। और इस पूरे जैसे आप देख रहे होंगे भारत, भारत जो है यहां पे ब्रिटिशर्स थे, हमारा देश, हमारी जमीन, सब कुछ हमारा, क्या कर गया वो? वो इंडिया और पाकिस्तान बना के चला गया, है ना, बना के चला गया ना। उसी तरीके से इस एरिया को भी दो डिविजन्स के अंदर जो है वो यहां पे कर दिया गया ब्रिटिशर्स के through, that is Palestine and Israel के अंदर। खैर, अब ये डिस्प्यूट चलता रहा और ये डिस्प्यूट खत्म नहीं हुआ। 1947 के अंदर जो है, 1947 में ब्रिटिशर्स छोड़ के भाग गए उनसे, क्यों? क्योंकि उनके हाथ में कुछ था नहीं और वो छोड़ के भाग गए। बट 1948 में, 1948 के अंदर जो एकदम ताजा ताजा यूएन बना था, उस यूएन के पास में जो है ये पार्टीशन का इशू गया। एंड यूएन ने क्या किया, यूएन ने इजराइल और सॉरी यूएन ने क्या किया, इजराइल और पैलेस्टीन के बीच में पार्टीशन कर दिया। लेकिन ये पार्टीशन के समय अगर मैं पैलेस्टीन को बताऊं तो पैलेस्टीन के साथ में सपोर्ट के अंदर सारे के सारे अरब देश थे। कितने? ऑल द अरब कंट्रीज जो थी, ये सारी कंट्रीज किसके साथ हैं? ये सारी की सारी कंट्रीज पैलेस्टीन की साइड थी। और यहां पे इन्होंने क्या सोचा, इन्होंने सोचा कि हम वॉर करते हैं और वॉर करके जितना भी इजराइल है उस इजराइल के हिस्से को भी ले आते हैं और ये जेरूसलम, गाजा, ये भी हम हमारा कॉन्कर कर लेते हैं, ठीक है। सर ये डिस्प्यूट भी इंपॉर्टेंट है ना एग्जाम पर्सपेक्टिव से, बिल्कुल इंपॉर्टेंट है। क्यों? क्यों? क्योंकि यहां से डायरेक्टली क्वेश्चंस इंडिया से रिलेटेड पूछे जाएंगे, जो मैं अभी बताऊंगा वो भी बताऊंगा, ठीक है। अब क्या हुआ कि वॉर छिड़ गया, किसके बीच में? पैलेस्टीन और इजराइल के बीच में। और यहां पे अरब कंट्रीज ने सपोर्ट किया पैलेस्टीन को, लेकिन इजराइल जो है बहुत ही स्ट्रांग नेशन है। इजराइल ने क्या किया, इजराइल ने लगभग 50% ऑफ पैलेस्टीन जो है उसको कॉन्कर कर लिया। 50% ऑफ पैलेस्टीन को यहां पे उन्होंने कॉन्कर कर लिया। अब ये जो है वॉर उल्टा पड़ गया किसके ऊपर? पैलेस्टीन के ऊपर। यहीं से कहानी चलती रही, चलती रही। और ये वॉर स्टेट के अंदर जब भी कोई दे, दो देशों के बीच में वॉर होता है, वो कभी भी किसी भी चीज का सॉल्यूशन तो नहीं दे सकता, वो ग्रेजुअली ग्रेजुअली वो वॉर चलता ही रहेगा छोटे मोटे। और इसके बाद में 1977 के अंदर सिक्स डे वॉर जो है वो हमको देखने को मिला और बहुत सारे डिस्प्यूट्स हैं। अब 2000 22 के अंदर, 2023 के अंदर हम देख रहे हैं फिर से वॉर स्टेट के अंदर पहुंच चुका है Israel as well as the Palestine. कुछ फैक्चुअल चीजें हैं जो कि मैं आपको अगली स्लाइड में दिखाता हूं, जो कि आप लोगों के लिए थोड़ा सा आसान हो जाएगा। जो कुछ मैंने आपको बताया उसको और आसानी से आप लोग पढ़ पाएंगे। यहां पे देखिए, सबसे पहला डिस्प्यूट और सबसे पहली प्रॉब्लम जो है वो अराइज हुई है इन ईयर 1917 के अंदर, ठीक है, जहां से ब्रिटिश फॉरेन सेक्रेटरी थे कौन, आर्थर जेम्स बेल्फर, और इन्होंने बेल्फर डिक्लेरेशन जो है वो रिलीज किया, जिसके तहत जो है दोनों देशों के बीच में पार्टीशन होना था, ठीक है, और इसको वो लोग नहीं कर पाए क्लियर, उसके कारण से क्या हुआ, यहां पे एक वायलेंस का माहौल तैयार हुआ और 1948 के अंदर जो है बेसिकली यूएन ने जो है अरब और ज्यूस को अलग-अलग करके और दोनों के देशों में पार्टीशंस करवा दिए, ठीक है। नाउ अब यहां पे इंडिपेंडेंट ज्यूस और अरब स्टेट जो है वो पैलेस्टीन बन गए, ठीक है। इंडिपेंडेंट ज्यूस जो है वो क्या कहलाने लगा, इजराइल, और जहां पे हम बात करते हैं अरब स्टेट पैलेस्टीन हो गया, ठीक है। लेकिन प्रॉब्लम ये नहीं थी, 1948 में जब वॉर हुआ तो यहां पे लगभग 50% जो टेरिटरी है वो और एड ऑन के अंदर इन्होंने किसने जीत ली, वो जीत ली हमारे इजराइल ने। लेकिन बात यह इंपॉर्टेंट नहीं है, बात यह है कि जो जेरूसलम का जो होली साइट्स है और इजिप्ट कंट्रोल गाजा स्ट्रिप जो है, इसको भी यहां पे इजराइल ने कॉन्कर कर लिया, ठीक है। और जब जॉर्डन की बात करते हैं तो जॉर्डन ने वेस्ट बैंक को कॉन्कर कर लिया। यह डिस्प्यूट है जो कि अब चलता हुआ आ रहा है, चलता हुआ आ रहा है। बात समझ में आई? पूरी, पूरा क्रक्स समझ में आ गया डिस्प्यूट का, कहां से शुरू हुआ, किसने क्या किया, किसने क्या नहीं किया, ये सारी चीजें समझ में आ गई हूं। तो फिर मैं आगे बढ़ूं और कुछ और इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं जिनके बारे में आप लोगों से बात करूं इसी डिस्प्यूट से रिलेटेड। चलिए फटाफट से यस नो का जवाब दे दीजिए, और जो लोग नए जुड़ रहे हैं प्लीज एक बार लाइक बटन जरूर दबा दें, क्योंकि आज मेरा कंधा बहुत भयंकर दुख रहा है, तो हो सकता है बार बार आपके सामने मैं ऐसे ऐसे करता हुआ दिख जाऊं, ठीक है। चलिए खैर anyways let's go to the next important thing जो कि इसी से रिलेटेड है, और आप लोगों को उसके नोट्स बनाने की जरूरत नहीं है। क्यों? क्योंकि मैं नोट्स आपके लिए खुद ही बना देता हूं, ठीक है। सो इजराइल पैलेस्टीन कॉन्फ्लिक्ट जो है, जो मैंने अभी आपको बताया, सारा का सारा कहानी यहां पे लिखा है मैंने, ताकि मेरी कहानी याद भी ना रहे तो कम से कम आप लोग यहां से पढ़ के जो है इस कहानी को याद रख सकें। सर प्लीज गाजा पट्टी के बारे में बता दो। हाँ बता रहा हूं, देखो ये क्या है, बेसिकली जो वॉर है 1949 के अंदर जब एंड हुआ, जहां पे इजराइल की विक्ट्री हुई, लेकिन पैलेस्टीनियन जो थे वो बहुत सारे डिस्प्लेस हुए और टेरिटरीज को डिवाइड किया गया तीन पार्टीशंस के अंदर। जब ये वॉर के अंदर जब लड़ाई हुई और जहां पे ये जीती जगह, तो वहां पे इनको तीन चीजों में डिवाइड किया गया, the state of Israel, West Bank of Jordan River and the Gaza Strip. ये तीन चीजों में इसको डिवाइड किया गया। और 1967 जो कि आप कहते हैं कि एक अनदर वॉर जिसको हम नोन एज कहते हैं सिक्स डे वॉर, ये छह दिन का वॉर था, जहां पे ईस्ट इज जेरूसलम जो है उसको और वेस्ट बैंक को किसने ले लिया, it was occupied by Israel.
इसके साथ के साथ इजिप्ट का एक एरिया है जिसे आप कहते हैं सिनाई पेनिनसुला, इसको भी इसराइल ने कॉन्कर कर लिया। लेकिन सलाह मशवरा के बाद में और बातों के बाद में ये जो एरिया है इसको रिलीज कर दिया गया इसराइल के थ्रू, उन्होंने छोड़ दिया इस एरिया को। लेकिन बहुत ही स्ट्रांग नेशन है इसराइल, इतना आसानी से उसको हाँका नहीं जा सकता था। और इसको जो है एक और मैप आपके लिए मेरे पास है जिससे आप समझ पाएंगे कि कब किसके पास क्या था और कब किसके पास क्या नहीं है। देखिए ये रहा। So this is 1917 Jews controlled Palestine, British जो बेसिकली ब्रिटिश का जो प्री ब्रिटिश पैलेस्टीन था वो ये था। सर इसराइल को न्यूक्लियर वेपन को यूज कर कर चाहिए, नहीं करना चाहिए भाई, पागल हो गया, न्यूक्लियर क्यों यूज करेगा। 1917 में ये ऐसा था, ठीक है भाई, ओके। अब बात करते हैं, यहां पे ग्रीन फोकस करिएगा, ग्रीन पैलेस्टीन है और ब्लू इसराइल है, प्लीज ध्यान रखिएगा। तो ये इतना इतना छोटा छोटा हिस्सा आपको इसराइल दिख रहा होगा, ठीक है। बट इन 1948 जो है ये इस तरीके का बन गया, ठीक है। ये हिस्सा जो है ये पैलेस्टीन है और ये आप गाजा स्ट्रिप देख रहे हैं, ये रही गाजा स्ट्रिप, ठीक है बेटा, जिसका डाउट था समझ लेना, ये रही गाजा स्ट्रिप और ये रहा जेरूसलम और ये पैलेस्टीन बन गया, ठीक है। स्लोली ग्रेजुअली 1967 का जब वॉर हुआ तो उसके बाद में ये बाउंड्रीज क्रिएट कर दी गई, ठीक है। और ये एरिया जो है ये किसके पास चला गया, this is basically went to you know Israel ने ये जितना भी रेड दिख रहा है ना आपको, ये रेड एरिया ये पूरा का पूरा कॉन्कर कर लिया किसने, इसराइल ने कॉन्कर कर लिया। Let's go ahead. जब हम आगे बढ़े तो आगे बढ़ने के बाद में ये एक नया मैप हमारे सामने आया जहां पे पैलेस्टीन टुकड़ों में दिख रहा होगा आपको, टुकड़ों में पैलेस्टीन होगा और इसराइल और बढ़ गया, राइट। 2020 के अंदर देखें तो ये कॉन्सेप्चुअल मैप है जो कि पैलेस्टीन की एक्सटेंशंस को दिखा रहा है यहां पे, ठीक है। बात समझ में आई? ये पूरे मैप से समझ में आ गया क्या कहानी है, कौन कितना बड़ा कितना छोटा हुआ, कितनी कितनी इन्होंने कॉन्कर किए, कितने वॉर्स के बाद क्या क्या बढ़ा क्या कम हुआ। अगर ये बात समझ में आ गई तो एक लाइक ठोको और आगे बढ़ते हैं। इंडिया के और इसराइल के रिलेशंस पे बात करते हैं। जल्दी से स्पीड करिए भैया, फटाफट से मैसेज लिखा करिए कि यस सर समझ में आ गया, डन। चलिए आगे बढ़ते हैं। बहुत ही बढ़िया। इंडिया और इसराइल के किस तरीके के रिलेशंस हैं और वो हमारे लिए क्यों इंपॉर्टेंट है, वो अब इसके अंदर बात करने वाले हैं। तो भैया अभी जो हमारी सी एस आई आर जो है, हमारी सी एस आई आर जो है, council of scientific and industrial research जो है, इसने इसराइल के डिफेंस रिसर्च सिस्टम के साथ में अपना क्या किया है, एम ओ यू जो है वो साइन किया है। और अब हम जो है डिफेंस इक्विपमेंट्स कोलैबोरेशन के अंदर जो है करने वाले हैं। और अगर बात करूं इंडिया इसराइल रिलेशनशिप्स अब तक के, तो सबसे पहली बात डिप्लोमेटिकली अगर मैं बात करूं तो हमने रिकॉग्नाइज किया था इसराइल को 1950 के अंदर, आपको पता है 1948 के अंदर जो है इसराइल को क्या कर दिया गया था, आजादी मिल गई और वो क्या है एक अलग से देश बन गया, ठीक है, पार्टीशन के बाद में। लेकिन 1950 से जो है हमने बेसिकली इसराइल को एक तरीके से ये कह सकते हैं कि कंट्री की तरह रिकॉग्नाइज किया and we established full diplomatic ties on 29 जनवरी 1992, ठीक है। 1992 के अंदर हमने सबसे पहली बार इसराइल के साथ में डिप्लोमेटिक टाइज जो है हमारे वो साइन किए। ये आपके लिए बहुत स्टैटिक का क्वेश्चन है। देखिए ये, ये सब आपको कहीं नहीं मिलेगा, इनको थोड़ा सा आप फोकस करा करिए जो मैं अलग से आपको देता हूं कंटेंट, ठीक है, न्यूज के बाहर का, ठीक है। सो एज ऑफ दिसंबर 2020, 2020 दिसंबर तक अगर मैं बात करूं तो 164 यूएन नेशंस मेंबर जो है that is have diplomatic ties with Israel, ठीक है। लगभग जितने भी यूएन के नेशंस हैं उनमें से लगभग 164 देश ऐसे हैं जिनके ऑलरेडी टाइज हैं किसके साथ में, इसराइल के साथ में। और आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि भैया बहुत ही डेंजरस, बहुत ही डेंजरस शिप है यूएसए का जो कि ऑलरेडी, ऑलरेडी रवाना हो चुका है किसके लिए, इसराइल के लिए। इसराइल के सपोर्ट में यूएस ने अपना जो है बहुत ही डेंजरस शिप है उसको ऑलरेडी नेवल के लिए निकाल दिया गया है, वो भी जा रहा है बिकॉज, uh, इसराइल जो है इसके टाइप सबके साथ ही बहुत अच्छे हैं एंड ये बहुत स्ट्रांग कंट्री है, बहुत छोटी है लेकिन बहुत ही स्ट्रांग है, ठीक है। चलिए इकोनॉमिक के अगर बात करें मैं तो एक बहुत बड़ा टाई है हमारा किसके साथ में, इसराइल के साथ में। And Israel have increased from US dollar 5 billion before Covid pandemic to about 7.5 billion in 2023 जनवरी, ठीक है भाई। आगे बढ़ते हैं तो ट्रेड जो है सबसे ज्यादा किस चीज में होता है, trade in diamonds constitute about five fifty percent of bilateral trade. अब ये बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। आपने श्रीलंका वाला, अ, पैसेज देखा था, उसमें क्या पूछा कि कौन से ट्रेड सेक्टर है जिसके अंदर सबसे ज्यादा डोमिनेट करता है श्रीलंका। वहीं यहां पूछा जा सकता है कि सबसे बड़ा बायलेटरल ट्रेड जो है उसमें कौन सा प्रोडक्ट है जिसके अंदर इसराइल और इंडिया के बीच में है, तो दैट इज बेटा डायमंड। किसका है, ट्रेड इन डायमंड्स। प्लीज ये इन सब चीजों को नोट डाउन करते रहिएगा, ठीक है, इनको नोट डाउन करते रहिए, ये इंपॉर्टेंट होती हैं, ठीक है। Now let us talk about the defence. तो डिफेंस के अंदर जो है India is one of the largest importer of weapons from Israel. Israel का लार्जेस्ट अगर कोई इंपोर्टर जिसको इसराइल सबसे ज्यादा अपने इक्विपमेंट्स अगर बेचता है तो वो इंडिया है। कौन है? इंडिया है। So that is why I say कि भैया लगभग 40% आर्म्स का एक्सपोर्ट जो है वो इसराइल का कौन ले रहा है, इंडिया ले रहा है। आपको मैंने पूरी की पूरी न्यूज, उसका क्रक्स, उसका इंपैक्ट और साथ के साथ में इंडिया इसराइल के सारे के सारे इंपॉर्टेंट टाइज और इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स के साथ में स्टैटिक की चीजें जो कि आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, डायरेक्टली क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं। क्यों? क्यों? क्योंकि ये अब क्या है, इंटरनेशनल अफेयर्स के अंदर आ गया है। ठीक है भाई, ओके, चले बात समझ में आ गई तो आगे बढ़े भाई।
Let's go to the next thing, that is a census for a new deal. ये आपके एडिटोरियल के अंदर मिलेगा आपको, ठीक है। और ये क्या कहना चाह रहा है वो मैं आपको समझा देता हूं। बेसिकली यहां पे हमने देखा कि अभी रिसेंटली सेंसस हुए हैं, ठीक है। अब एक चीज है जो कि आप लोगों को समझनी होगी, सेंसस एंड सर्वे, ठीक है। अभी जो बेसिकली बिहार ने किया है, तो बिहार क्या कह रहा है कि हमने सेंसस नहीं किया है, हमने क्या किया है, हमने सर्वे किया है। ओके, अब ये बेसिकली जो सर्वे है, ये सर्वे क्या बताता है, ये caste based, caste based, caste based data को जो है ये बताता है। अब इसके क्या मायने हैं, क्या इंपैक्ट है, मैं आपको समझाने की कोशिश करता हूं। बेसिकली यहां पे यह बताया गया है कि हिंदू कितने हैं, मुस्लिम कितने हैं, सिख कितने हैं, ईसाई कितने हैं, और इनके अंदर से आपके एससी कितने हैं, एसटी कितने हैं, ओबीसी कितने हैं, ईडब्ल्यूएस कितने हैं, ये सारी चीजें जो हैं इस पूरे के पूरे डेटास के अंदर रखी गई हैं। अब यहां पे कंसर्न ये आती है कि भैया ये जो सर्वे कराया गया है ये डिस्प्यूट के अंदर इसलिए आ गया और इसलिए आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है कि भैया जो सेंसस होता है ये बेसिकली एक तरीके का सेंसस ही है, है ना, एक तरीके का सेंसस ही है, लेकिन इसको नाम दिया है क्या, सर्वे नाम दिया है इसको, ठीक है। और इनका ये कहना है कि इस सर्वे से क्या होगा, हम इस कास्ट बेस्ड जो हमने कास्ट बेस्ड जो सर्वे कराया है, हम इससे क्या करेंगे, हम इससे पॉलिसी फॉर्मेशन में ये हमको हेल्प करेगा। और इसकी जो है पूरे के पूरे देश के अंदर इसकी जरूरत है, पूरे देश में जो है इसी तरीके का सर्वे या फिर सेंसस होना चाहिए। लेकिन सेंसस किसके अंदर आता है, यूनियन लिस्ट के अंदर आता है। किसमें आता है, यूनियन लिस्ट में आता है। सेंसस को कौन करा सकता है, ओनली यूनियन करा सकती है, उसको कोई भी स्टेट गवर्नमेंट नहीं करा सकती है, राइट। ओके, अब सेंसस के नाम को बदल के सर्वे बता दिया गया, ठीक है। जैसे दुर्गेश ही महेश है, महेश ही दुर्गेश है, इतना ही तो फर्क है। तो ये नाम बदलने से मायने तो बदले नहीं, काम तो यही था, लेकिन इन्होंने इसको सेंसस ना कहते हुए सर्वे कहा है। तो आप भी प्लीज ध्यान रखिएगा, this is not census, this is basically a survey, because census करने का पावर ओनली किसके पास है, यूनियन के पास में है, नॉट विद द स्टेट, ठीक है। ये आपके लिए एक इंपॉर्टेंट चीज है, ठीक है। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं और कुछ फैक्चुअल चीजें जो आपको इस न्यूज से आपको पता चलेंगी। तो आप देखिए, आपके सामने मैंने स्टैटिक्स की कुछ चीजें हैं वो रखी हैं। वो क्या है, सबसे पहला तो भैया ये जो है एक तरीके का सर्वे है, दूसरी इंपॉर्टेंट चीज भैया, ये जो सर्वे है ये सेंसस ऑफ इंडिया के बारे में अगर मैं बात करूं तो भैया सबसे पहली बार जो है इसको हमने देखा 1881 में, जब कॉलोनियल रूल चल रहा था भारत के अंदर। कॉलोनियल मतलब ब्रिटिशर्स जब इंडिया के अंदर रूल कर रहे थे तब की बात है, तब फर्स्ट टाइम हमने सेंसस को होते हुए देखा था। सेंसस के अंदर क्या है, पूरे कंट्री के जितने भी लोग हैं उनके कास्ट और you know basically इसके बिहाफ पे जो है यहाँ, यहाँ पे हम लोग जो है डेटा जो है उसको कंसर्न को पूरे को इकट्ठा करते हैं और उसके अकॉर्डिंगली फिर पॉलिसी मेकिंग के अंदर वो आपके लिए आसान होता है। लेकिन एक चीज बहुत इंपॉर्टेंट है, वो ये है कि जो ये डाटा पब्लिश होता है इसमें schedule caste, schedule tribes and there has been no estimate for the population of OBC. इसके अंदर शेड्यूल ट्राइब, शेड्यूल कास्ट की तो पॉपुलेशन जो है वो बताई जा रही है, लेकिन ओबीसी जो है वो नहीं बताई गई है। ठीक है, okay, so that is very important concern. यहां पे ओबीसी ही नहीं, ईडब्ल्यूएस एंड अदर और जितने भी कैटेगरीज के अंदर आप बांट रहे हैं उन सभी का डाटा जो है वो आना चाहिए। सर डिफरेंस क्या होता है सर, नाम ही तो चेंज है। हाँ वही मैं कह रहा हूं, सर्वे जो है ये बेसिकली सेंसस के हिसाब से नहीं कह सकते ना कि ये हमारा सेंसस है। सेंसस तो सिर्फ और सिर्फ यूनियन के पास ऑप्शन है करने का। तो इन्होंने क्या कहा है, इन्होंने कहा कि हमने तो सर्वे करवाया है ताकि हम हमारे पॉलिसी बना सकें स्टेट के अंदर कि हमें किसके ऊपर क्या काम करना है, किसके ऊपर क्या खर्चा करना है। ठीक है, ऐसा इन्होंने कहा है। चलिए नाउ सेंसस जो है ये बेसिकली यूज किया जाता है गवर्नमेंट के through, policy makers, academics and others, जो कि ये देख सकें कि भैया किसके साथ में क्या बदलाव लाने की जरूरत है, क्या पॉलिसीज जिसके तहत जो है उनको सोशियो इकोनॉमिक you know किस तरीके से उनका अपलिफ्टमेंट किया जा सकता है, ये सारी चीजों की जो डिटेल है वो इस सेंसस के थ्रू जो है वो यूटिलाइज की जाती है। Now let us talk about SECC। अब देखिए ये तो आपके यहाँ पे न्यूज़पेपर में आपको दिख जाएगा जब आप आर्टिकल पढ़ रहे होंगे, लेकिन अब आपको ये नहीं दिखेगा, that is socio economic and caste census. ठीक है, तो ये बेसिकली क्या है तो मैं आपको बता दूं, ये बेसिकली फर्स्ट कंडक्ट हुआ था 1931 के अंदर। ठीक है, और ये क्या आइडेंटिफाई करता है, it is to identify the indicators of the deprivations, कि कौन तबका नीचे है, कौन तबका ऊपर बढ़ा है, किसकी कितनी आय है, कौन कितना you know अच्छे फैसिलिटीज को यूटिलाइज कर पा रहा है, ये सारी चीज सोशियो एंड इकोनॉमिक, प्लीज ध्यान रखिएगा, इसमें सोशियो और इकोनॉमिक स्टेटस देखा जाता है। सोसाइटी में आपका क्या कास्ट कितनी है, दैट इज सोशल, एंड कितना आप कमाते हैं, क्या सारी चीजें फैसिलिटीज आप यूटिलाइज कर रहे हैं, दैट इज बेसिकली इकोनॉमिक। ठीक है, इसके बारे में अगर मैं डिटेल के अंदर आपको बताऊं तो कुछ फैक्ट्स हैं जो आपको पता होने चाहिए, जो कि आपके एग्जामिनेशन पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट है। वो ये है कि भैया जो डिफरेंस है सेंसस के अंदर और एसईसी के अंदर, तो वो आप समझ लीजिएगा आप। ठीक है, तो सेंसस जो होता है ये जनरल पोर्ट्रे करता है इंडिया की पॉपुलेशन को, कि भारत की पॉपुलेशन जो है वो किस किस मायने पे बटी हुई है, कितने हिंदू है, कितने मुस्लिम है, कितने एससी है, कितने एसटी है, इस मायने पे पूरे हिंदुस्तान की जो बेसिकली पॉपुलेशन है उसको डिफाइन किया जाता है। लेकिन यहां पे जब हम एसईसीसी की बात करते हैं तो ये डिफाइन करता है बेनिफिशियरीज ऑफ स्टेट सपोर्ट, कि स्टेट की तरफ से जो भी पॉलिसीज बनाई जा रही हैं उनको कौन किस तरीके से यूटिलाइज कर रहा है, ये सारी चीजें पता चलती हैं किससे, S E, S E C C से। ठीक है बेटा, आगे बात करूं तो सेंसस का जो डाटा होता है ये कॉन्फिडेंशियल होता है, इसके अंदर आप डाटा को आप पब्लिक डोमेन के अंदर नहीं दे रहे हैं, आप सिर्फ फिगर्स दे रहे हैं। बट वेयर एज एसईसीसी जो है ये आपके लिए कॉन्फिडेंशियल नहीं है, बिकॉज इसके बेसिस के ऊपर ही आप क्या करेंगे, पॉलिसीज को बनाएंगे। क्या बनाएंगे आप, पॉलिसीज को बनाएंगे, और उन पॉलिसीज का बेनिफिट जो है आप उनके हाउस होल्ड तक पहुंचा सकते हैं just because of these datas. ठीक है sir, what is the point of conducting this survey when the state was majorly ruled by OBC caste CMs? बेटा this is not at all a concern. ये सारी चीजों पे हमें डिस्कशंस नहीं करना है, हमें पॉलिटिकल कंसर्न पे नहीं जाना है। We don't have to, we don't have to be bias as per the political agenda. ठीक है, हमें सिर्फ पढ़ाई के लिए कंटेंट पढ़ना है कि पढ़ाई के लिए हमारे पास में क्या इंपॉर्टेंट है। ठीक है, चलिए आगे बढ़े भाई। अगर बात समझ में आ गई पूरा ये सेंसस और ये सारी कहानी आ गई हो तो फटाफट से आगे बढ़ जाए। अगर आगे बढ़ना है तो जल्दी से, जो बच्चे नए जुड़ रहे हैं, पता नहीं 160 स्टूडेंट्स हैं लेकिन लाइक्स 122 दिखते हैं, पता नहीं 250 लाइक के अंदर बहुत जोर आता है तुमको। चलिए भैया, ये बहुत अच्छी न्यूज है और इस न्यूज के अंदर बहुत गड़बड़ भी है, दोनों चीजें समझ लेते हैं। So the decision of RBI's monetary policy committee, जो मैं आपको बता दूं कि भैया आरबीआई जो है, आरबीआई वर्सेस गवर्नमेंट, और you can say, और you can say that is inflation versus GDP. ये दोनों कॉन्सेप्ट आज मैं आपके यहां से क्लियर करूंगा। ये दोनों कॉन्सेप्ट कैसे वर्क कर रहे हैं वो मैं आपको समझाने की कोशिश करता हूं। थोड़ा सा इसको जो है ध्यान से सुनिएगा इस पूरी न्यूज को, क्योंकि अगर आपने यहां नहीं पढ़ा इसको अच्छे से, क्यों? क्योंकि आपकी इकोनॉमिक्स तो मोस्ट प्रोबेबली किसी के भी नहीं होगी, और जिसके होगी तो उसको इसके बारे में पता होगा, नहीं होगा तो लगभग लगभग बच्चों को इसके बारे में पता होगा। सो बेसिकली क्या होता है कि जब भी किसी देश के अंदर, हमारे भारत के अंदर, जब ये देखिए मैं आपको एक पिछले पेज पे लेके चलता हूं जहां पे मैं आप लोगों के लिए ये सारी चीजें लिख सकूं। ठीक है, सो बेसिकली क्या होता है, हमारा जो इन्फ्लेशन है, ठीक है भाई, जो इन्फ्लेशन है, जो महंगाई जिसको कहते हो आप, महंगाई डायन खावा जात है, महंगाई, इसके कुछ फिगर्स हैं। देखो 4% एक ऐसा फिगर है जो कि सबसे बेस्ट फिगर रखा गया है, और लोवेस्ट कितने पे जा सकते हो आप, 2% पे, और मैक्सिमम कितने पे जा सकते हो, 6% पे।
बात समझ में आई? अगर 6 परसेंट के ऊपर अगर इन्फ्लेशन जाता है तो वहां पे आरबीआई की हलचल शुरू हो जाती है। आरबीआई क्या करता है, जब इन्फ्लेशन 6 परसेंट के ऊपर चला जाता है तो फिर आरबीआई क्या करेगा, तो आरबीआई अपने कुछ उसके पास मेथड्स हैं जिस मेथड्स के थ्रू जो है वो इन्फ्लेशन को कंट्रोल करता है, और वो होता है मार्केट से पैसा निकाल लेना। जो मार्केट में पैसा है उसको वापस से निकाल लो, मतलब आपकी पेइंग कैपेसिटी कम होगी, पेइंग कैपेसिटी कम होगी तो आप खरीदेंगे कम, और चीजें आप कम खरीदेंगे तो आपको महंगी नहीं लगेंगी, इन्फ्लेशन डाउन आएगा। अब ये मार्केट से पैसा निकलता कैसा है, तो निकलता है बेटा, पहला प्रोसेस है वो है रेपो रेट, आपको ये कॉन्सेप्ट पता होगा। दूसरा है रिवर्स रेपो रेट, तीसरा आपका SLR, and then is your CRR. ये चार कॉन्सेप्ट्स हैं जिसके थ्रू क्या किया जाता है, आपके जो इन्फ्लेशन है उसको कंट्रोल किया जाता है। प्लीज एकदम गौर से सुनिएगा ताकि ये आगे कभी जिंदगी में, क्योंकि आप जब लॉ कर रहे होगे तब भी इकोनॉमिक्स का एक आपके पास सब्जेक्ट होगा, आपको पढ़ना होगा, ठीक है। सो रेपो रेट में क्या करता है, रेपो रेट में जो है हमारा जो आरबीआई है वो क्या करता है, बेसिकली मैं बात कर रहा हूं आरबीआई के बारे में, ठीक है। तो रेपो रेट क्या होता है, रेपो रेट होता है बेटा कि जो हमारे बैंक्स होते हैं ना, देखिए ये आरबीआई है, आरबीआई क्या करता है, बैंक्स को पैसा देता है, ठीक है। जैसे आपको कुछ चाहिए तो आप बैंक से लोन लेने जाते हैं, उसी तरीके से बैंक्स जो लोन लेने आते हैं वो किससे लेने आते हैं, आरबीआई से लेने आते हैं। अब आरबीआई ने अगर कोई लोन दिया किसी बैंक को, तो सपोज ये चार परसेंट जो है उसके ऊपर इंटरेस्ट रेट लगा के लोन दे दिया कि भैया मैं आपको सौ करोड़ रुपए दे रहा हूं, चार परसेंट पर एनम के हिसाब से आपको क्या लगेगा, इसके ऊपर आपको इंटरेस्ट देना है। अब रेपो रेट है, this is called repo rate. ये कौन सी रेट है, ये जो चार परसेंट है ये रेपो रेट है बेटा, ठीक है। अब क्या करेगा बैंक, अब बैंक, अब आरबीआई क्या करेगा, आरबीआई इस चार परसेंट को क्या कर देगा, छह परसेंट कर देगा। मतलब क्या किया बैंक ने, अपना रेपो रेट इंक्रीज कर दिया। रेपो रेट इंक्रीज हुआ, रेपो रेट इंक्रीज हुआ तो आप जब बैंक के पास गए कि भैया मेरे को लोन चाहिए, तो बैंक आपसे क्या करता था, पहले सात परसेंट ले रहा था, लेकिन अब बैंक क्या करेगा आपसे, यहां पे बैंक के पास में भी तो लोन बढ़ गया ना, अब बैंक को भी ज्यादा इंटरेस्ट देना है, तो बैंक सात परसेंट की जगह आपसे क्या मांगेगा, दस परसेंट मांगेगा कि भैया दस परसेंट ब्याज दो। तो अब दस परसेंट मांगेगा तो आप लोन लेने नहीं जाओगे, आप लोन लेने नहीं जाओगे, आप एक्सपेंसेस नहीं करोगे, आप होल्ड करोगे, रुक जाओगे, ठीक है। ये होता है रेपो रेट। तो अब आप खर्चा नहीं करने जा रहे तो महंगाई कहां से लगी आपको? आप जब खर्च नहीं करने जाओगे तो महंगाई नहीं लगेगी। So that is how RBI control करता है। उसी तरीके से जब मैं बात करता हूं एसएलआर और सीआरआर, तो ये क्या, ये क्या होता है ये भी समझ लो। यहां पे क्या होता है, एक कुछ इंपॉर्टेंट चीज है ये कि जैसे सपोज आपके पास में सौ हजार रुपए कैश है बैंक के पास, ठीक है, तो बैंक को कुछ पैसा जो है एसएलआर के अंदर डिपॉजिट करना पड़ता है।
और कुछ पैसा जो है वो सीआरआर के अंदर करना पड़ता है। अब एसएलआर से याद रख लेना सेल्फ, क्या याद रख लेना? सेल्फ। मतलब एक हजार करोड़ रुपए है तो उसमें से दस परसेंट मान लीजिए, मैं एक एग्जांपल के तौर पे बता रहा हूं, दस परसेंट मान लीजिए एसएलआर है और दस परसेंट मान लीजिए क्या है, सीआरआर है। ठीक है भाई, सो दस परसेंट एसएलआर और दस परसेंट सीआरआर, ये तो सीआरआर और ये आपका एसएलआर। ठीक है, अगर ये टेन परसेंट है और ये भी टेन परसेंट है तो जो आपका एक हजार करोड़ रुपया है, सॉरी जो आपका हजार रुपया है, उस हजार रुपए का दस परसेंट कितना हुआ, सौ रुपया। ये तो एसएलआर है, मतलब बैंक अपने पास खुद के पास में एक तरीके से सेफ्टी के लिए रखेगा कि कल को कोई इमरजेंसी आ गई तब मैं ये पैसा यूज करूंगा। और ये जो सौ रुपया है, ये सौ रुपया किसके पास रखेगा, ये आरबीआई के पास में रखेगा कि अगर कल को मुझे कोई जरूरत पड़ गई, इमरजेंसी पड़ गई, तो मैं आरबीआई से मेरा जो डिपॉजिट मैंने रखा रखा है, जैसे फॉर एन एग्जांपल आपके पापा की जो सैलरी है वो एक लाख रुपए है, तो आपके पापा क्या करते हैं, आपके पापा दस हजार रुपए तो सेविंग करेंगे अपने पास में और दस हजार रुपए की वो एफडी करा दी उन्होंने कि ये कोई इमरजेंसीज होंगी उसके अंदर मैं यूज करूंगा। उसी तरीके से बैंक के पास में भी एक तरीके से एफडी कराने के लिए तो उनके पास आरबीआई होता है, ठीक है, और एक ये दस परसेंट जो है वो खुद के पास रखते हैं, जो भी कभी जरूरत पड़ गई, इमरजेंसी पड़ गई तो उसके अंदर इसको यूज किया जाता है। ठीक है भाई, बात समझ में आ गई? अगर बात समझ में आ गई तो प्लीज कह दीजिए कि सर ये इकोनॉमिक्स भी हमको समझ में आ गई आज। जल्दी बता दीजिए भाई इफ दैट इज क्लियर कि how the inflation is controlled by RBI. अब आप सोचिए, अब आप सोचिए कि बैंक ने रेपो रेट, आरबीआई ने रेपो रेट बढ़ा दिया, ठीक है, आरबीआई ने क्या किया, रेपो रेट बढ़ा दिया, ठीक है। अब रेपो रेट बढ़ेगा तो क्या होगा? सपोज मैं एग्जांपल लेता हूं हमारे मिरनाली का, या फिर मैं एग्जांपल लेता हूं सांवली का। सांवली मिरनाली क्या करना चाहती है, एक फैक्ट्री बनाना चाहती है बेटा। क्या बनाना चाहती हैं? एक फैक्ट्री बनाना चाहती हैं। ये लोन लेने के लिए कहां गई? बैंक के पास। बैंक ने बोला भैया पैसा क्या है, अब एक्स्ट्रा लगेगा आपके पास ब्याज। तो मृणाली ने और सांवली ने क्या किया, अपना प्लान ड्रॉप कर दिया फैक्ट्री बनाने का। क्यों? बिकॉज अब उनको लोन हैवी पड़ रहा है, तो अब फैक्ट्री नहीं बनाएंगे तो भैया ये किस पे इंपैक्ट करेगा डायरेक्टली? इकोनॉमी और यू कैन से जीडीपी पे। भाई ये ग्रोथ पे इंपैक्ट करेगा ही करेगा भाई, डायरेक्टली करेगा ना, ये भारत की ग्रोथ के ऊपर इंपैक्ट करेगा। तो अब क्या होता है कि भैया एक तरफ तो इन्फ्लेशन है, महंगाई, और दूसरी तरफ क्या है, जीडीपी। अब इन दोनों के बीच में क्लैश है।
राइट। तो अब आरबीआई किस चीज के लिए, आरबीआई के पास क्या पूछा जाएगा, जब भी 6% से ऊपर अगर हमारा इन्फ्लेशन चला गया तो आरबीआई से पूछा जाएगा बताओ भाई तुमने क्या करा, बताओ तुमने क्या करा। तो अब क्या है RBI, sir CRR reserve ratio, हाँ कैश रिजर्व रेशियो ही होता है बेटा सीआरआर, ठीक है। सो अब 6% से ऊपर गया तो आपने क्या करा, ये पूछा जाएगा किससे, आरबीआई से। तो अब ये डिस्प्यूट चलने लग गया। ये जो डिस्प्यूट है, ये डिस्प्यूट किसके बारे में हो गया, that is basically RBI versus government. भैया गवर्नमेंट जो है वो तो अपने जीडीपी दिखाएगी ना कि ये देखो हमारी जीडीपी ये जा रही है, राइट। अब इस इशू को सॉल्व करने के लिए जो है, इसके लिए मॉनेटरी पॉलिसी जो है कमेटी जो है एमपीसी, इसको जो है बेसिकली गठन किया गया। अब ये मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी जो है ये बेसिकली इन दोनों चीजों के बीच के बीच का समन्वय करती है कि जीडीपी भी बढ़ती रहनी चाहिए और हमारा जो आरबीआई का मेन काम है इन्फ्लेशन कंट्रोल करना, वो भी कंट्रोल होते रहना चाहिए। इन दोनों के बीच के अंदर से जो बेसिकली, अ, एक you know रास्ता निकाला जा सके, वो काम होता है मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी का। बात समझ में आ गई बेटा? अब मैं बात समझाता हूं आपको मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी के बारे में। ये आपके सामने पूरे कंटेंट है जो कि मैंने आपको अभी समझाया कि मॉनेटरी पॉलिसी ने जो है अभी हाल फिलहाल के अंदर जो है, अ, रेट्स को बिल्कुल इंक्रीज नहीं किया, जहां है वहीं स्टेगनेंट रखी है। लेकिन यहां पे एक चीज और एक कॉन्सेप्ट दे दिया इन्होंने, वो है ओपन मार्केट ऑपरेशन सेल्स। अब ओपन मार्केट ऑपरेशन सेल्स जो है ये बहुत ही डिफिकल्ट तो नहीं, बहुत सिंपल है। यहां पे क्या होता है, जो गवर्नमेंट, जो बैंक्स होते हैं, जो आरबीआई है, वो क्या करेगी, सिक्योरिटीज को सेल करती है। और सिक्योरिटीज को सेल करने से क्या होता है, मार्केट के अंदर से पैसा निकल जाता है, और मार्केट से पैसा निकल जाने से क्या होगा कि आपका इन्फ्लेशन डाउन आएगा। तो अभी हाल फिलहाल के अंदर जो है इनको सिक्योरिटीज को सेल करने का काम किया जा रहा है, और जब वापस से आरबीआई को पैसा डालना होगा, आरबीआई को जब पैसा डालना होगा तो उन सिक्योरिटीज को वो वापस परचेज कर लेगी। अब उनके पास में वो बॉन्ड्स, गवर्नमेंट के जो बॉन्ड्स होते हैं, सिक्योरिटीज होती हैं, वो वापस आ जाएगी। तो ये कॉन्सेप्ट इसके अंदर रखा गया है। लेकिन इससे इंपॉर्टेंट क्या है, इससे इंपॉर्टेंट है हमारे पास में वो ये कि भैया मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी जो है उसके बारे में अगर मैं आपको बताऊं तो ये स्लाइड आपको उसके बारे में बताएगी। क्या है मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी जो है ये बेसिकली आरबीआई एक्ट 1934 के अंडर जो है बेसिकली, अ, अमेंड किया गया, और इसको अमेंड करके क्या कहा गया, फाइनेंस एक्ट 2016, जो कि हमें प्रोवाइड करता है किसके बारे में, दैट इज स्टैट्यूटरी अथॉरिटी, जो एमपीसी कहलाती है। स्टैट्यूटरी है, प्लीज ध्यान रखिएगा, ये स्टैट्यूटरी अथॉरिटी है। और इसका काम क्या है, ये बेसिकली क्या काम करती है, ये काम करती है with the task of fixing the benchmarks of policy rate, that is repo rate, मैंने आपको अभी बताया, required to contain the inflation within the specific target levels. एक स्पेसिफिक टारगेट लेवल तक ही आप अपने रेपो रेट्स को इंक्रीज डिक्रीज कर सकते हैं, ताकि आप अपनी जो ग्रोथ है, जो देश की जो ग्रोथ है, उसके अंदर आपकी रेपो रेट जो है वो इंपैक्ट ना लेकर आए। ठीक है भाई, ऑल क्लियर, बात समझ में आई?
I hope I am clear with this. अगर if I am clear with this तो फिर एक थम्स अप दे दीजिए भाई, थम्स अप दे दीजिए ताकि फिर आगे बढ़ जाएं। ओहो हो हो, ये क्या हो गया? हम्म, एनीवेज कोई बात नहीं, हम सीधा अगली स्लाइड पे आते हैं ताकि ये पता चल जाए हमें, ठीक है। सो बेसिकली ये जो न्यूज है बच्चे, ये न्यूज है एक बहुत ही इंपॉर्टेंट वाइल्ड डॉग टाइगर की, ठीक है। आपके सामने इमेज दिख रहा है आपको, can you see the image? बहुत बढ़िया, चलिए। सो, ये बेसिकली एक स्पीसीज है जो आप देख रहे होंगे, ये डॉग की एक स्पीसीज है जिसे क्या कहा जाता है, ढोले, ठीक है, ढोल भी कह देते हैं, कोई ढोले भी कह देते हैं। ये बेसिकली एक तरीके का एशियाटिक वाइल्ड डॉग है, ठीक है, जिसको क्वान एल्पिनोस के नाम से भी बोला जाता है। और इसके लिए आपको ज्यादा पढ़ने की जरूरत नहीं है, सिर्फ इतना कुछ फैक्ट्स जो आपको पता होने चाहिए, जो आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं, वो इसका आईयूसीएन स्टेटस पूछा जा सकता है, कहां कहां पाए जाते हैं इतना पूछा जा सकता है, वो मैं आपको समझा देता हूं। तो बेसिकली जो ढोल एशियाटिक वाइल्ड डॉग जो है, ये बेसिकली, अ, टाइगर की, अ, you know जैसा टाइगर होता है ना, उस तरीके का ही इसका स्ट्रक्चर होता है, और ये एक तरीके का वाइल्ड डॉग होता है, ठीक है। और अगर आज के टाइम पे IUCN International Union for Conservative Nature's red list के अंदर देखें तो ये इंडेंजर्ड है। क्या है बेटा? इंडेंजर्ड है। प्लीज आपसे डायरेक्टली पूछा जा सकता है, इंडेंजर्ड है। कहां ज्यादा पाया जाता है बेटा? वेस्टर्न एंड ईस्टर्न घाट्स के अंदर एंड सेंट्रल इंडियन लैंडस्केप्स के अंदर पाया जाता है, नॉर्थ ईस्ट इंडिया के अंदर, जो कि स्टेट्स अगर बताऊं तो कर्नाटका, महाराष्ट्र एंड मध्य प्रदेश के अंदर जो है सबसे ज्यादा इसके नंबर्स पाए जाते हैं। और इंडिया के अंदर इसका स्टेट, स्टेटस जो आज के टाइम पे क्या है, दैट इज इंडेंजर्ड। ठीक है भाई, बात समझ में आ गई? सिर्फ इतना ही आपको यहां पे यह पता होना चाहिए, इससे ज्यादा इस न्यूज में से कुछ निकालने की जरूरत नहीं है हमको। ठीक है भाई, चले आज आज एक आर्टिकल और इंपॉर्टेंट है, वो भी आपको बताना जरूरी है, तो उसको भी गौर से सुन लेना भैया, ठीक है। वहां से भी आप लोगों के क्वेश्चंस बन सकते हैं। कॉन्सेप्ट वाइज तो इंपॉर्टेंट है, बाकी, अ, न्यूज के अंदर जो है बहुत ज्यादा इसके अंदर कुछ बताया नहीं गया है, मैं कुछ अपनी तरफ से ही लेकर आया हूं। That is what caused the flood in Sikkim. ठीक है भाई, so what caused flood in Sikkim. अभी आप लोगों ने सिक्किम में फ्लड देखा होगा। How many of have heard about, uh, you know, uh, floods in Sikkim? अभी सिक्किम में फ्लड्स आए, किस किस को इसके बारे में सुना है आप लोगों ने? बहुत सारे लोगों ने सुना होगा ना। सो बेसिकली जो फ्लड्स आए हैं सिक्किम में, उसके लिए कॉन्सेप्ट बताया गया है, दैट इज कि इसका कारण क्या रहा होगा फ्लड्स का, तो वो मैं आपको यहां पे डिस्कस करता हूं। सो बेसिकली अगर हम बात करें तो इसको कहा गया लार्ज लेक्स फॉर्म्ड। ठीक है, एल, ये जो लार्ज लेक्स है, ये क्या हुआ है कि जो ग्लेशियर है, ग्लेशियर जो है, ग्लेशियर पिघलता है, मेल्ट होता है। मेल्ट होने के बाद ग्लेशियर्स का जो पानी है उसकी एक लेक बन जाती है, ठीक है। ये जो लेक है इसके बैरियर्स बन गए। देखो लेक कैसे बनेगी, लेक का मतलब क्या है, एक जगह पानी इकट्ठा हो जाना। अब एक जगह पानी इकट्ठा कब होगा, जब चारों तरफ से उसको रोक दिया जाएगा, राइट। तो उसके बैरियर्स बन गए। वो किस चीज के बन सकते हैं, वो रॉक्स के बन सकते हैं, सेडिमेंट्स के, डेब्रीज के, इन सबको इकट्ठा हो हो के जो है आपने एक बाउंड्री क्रिएट हो गई और उसमें पानी जो है वो इकट्ठा होने लगा। लेकिन अब क्या हुआ, अब बेसिकली जो साउथ, बेसिकली जो साउथ लेनॉर्क ग्लेशियर जो है, जो कि नॉर्थ सिक्किम के अंदर लोकेट किया जाता है, वहां पे क्या हुआ, ये जो लेक है इसके जो बैरियर्स हैं इसका ब्रेकडाउन हो गया, ये फट गया, ये टूट गया। ये किसी भी कारण से हो सकता है, हो सकता है कि वहां पे you know इसका सबसे बड़ा इंपैक्ट बताया जाता है कि जो अभी रिसेंटली जो नेपाल के अंदर जो अर्थक्वेक आया वो भी एक बहुत बड़ा इंपैक्ट है जो कि इसके ऊपर पड़ा है, जिसके कारण से ये ब्रेकडाउन हुआ, ठीक है। अब ये जो ब्रेकडाउन हुआ तो फिर ये जो पानी है ये निकल के बाहर आया। अब ये निकल के बाहर आया, वो एक मेन कंसर्न है जिसके कारण से फ्लड्स के रीजन्स हमारे को बताए जाते हैं, कहां पे, सिक्किम के अंदर, ठीक है। So this is basically about this. Now एक रिपोर्ट जो कि ये कहती है कि लगभग that the counts of 1926 Jammu and Kashmir deluge जो आपने देखा वहां पे भी इसी का एक बहुत बड़ा रीजन था, ठीक है। 1981 के अंदर केन्यूर वैली फ्लड जो हिमाचल प्रदेश में आए वो, और 2013 के अंदर केदारनाथ के अंदर भी आउटबर्स्ट हुआ था, ठीक है। सो ये सारे के सारे रीजंस क्या है, ये बेसिकली रीजंस हैं जो ये ग्लेशियर लेक्स होती हैं, ये जो फॉर्म होती हैं, और फिर जब इसमें मूवमेंट आता है, and that movement can be either by either by any natural calamity such as earthquake और समथिंग, या फिर ओवरफ्लो ऑफ वाटर, जब बहुत ज्यादा पानी आ जाता है तो भी ये बैरियर्स जो है वो टूट सकते हैं और इसको टूटने से जो है फ्लड्स की सिचुएशंस बढ़ जाती है, ठीक है। Glacier lake outburst flood in Himalaya pose a major risk to hydropower project and people living downstream. Simran क्या बात है, ठीक है। So this is why it is very important कि भैया हमें ये कॉन्सेप्ट्स भी पता होने चाहिए, ठीक है। अब इसके बारे में अपन और ज्यादा डिस्कशंस नहीं करेंगे, इतना ही है इस टॉपिक के अंदर। आगे हम क्वेश्चंस के बारे में बात करते हैं, कुछ क्वेश्चंस आप लोगों के साथ सॉल्व करते हैं। उससे पहले बता दूं कि भैया SPRINT BATCH जो है that is basically SPRINT one O, ये हमारा अभी फर्स्ट SPRINT BATCH है, लेकिन बहुत सारे बच्चे हैं जो कि इनिशियल क्लासेस नहीं ले पाए स्प्रिंट की, तो उनके लिए बता दूं स्प्रिंट 2.0 जो है जल्दी एक या दो दिन के अंदर आपका आने वाला है, I guess tenth of October को आने वाला है, ठीक है। तो अगर कोई बच्चा ऐसा है जिसको ऐसा लगता है कि SPRINT BATCH में वो ज्वाइन नहीं कर पाया और उसे SPRINT BATCH ज्वाइन करना है, तो स्प्रिंट 2.0 10 October को आ रहा है, दैट यू कैन ज्वाइन, ठीक है। लेकिन अगर आप चाहते हैं कि स्प्रिंट 2.1 का वेट नहीं कर सकते और अभी आपको परचेज करना है SPRINT BATCH, तो आप यूज कर सकते हैं कोड Y738 और जुड़ सकते हैं। और फिर आप मेरे साथ में काउंसलिंग सेशंस भी आप ले सकते हैं, जो भी आपकी समस्याएं हों उनको सॉल्व करने के लिए मैं आपके साथ जुड़ा हुआ हूं। चलिए, सो ये आपका SPRINT BATCH for the CLAT preparators, ठीक है, जो CLAT की तैयारी कर रहे हैं। And this is your session जो कि हम रात को 8 से 9 लेकर आते हैं। इस सेशन में मैं आपके लीगल के कॉन्सेप्ट्स को क्लियर कर दूंगा ताकि it becomes very easy for you कि आपके दो सब्जेक्ट्स बहुत स्ट्रांग हो जाएं, ठीक है। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं बेटा। फर्स्ट क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, Who will be awarded the Shastra Ramun, uh, Ramanujan Prize 2023 for his outstanding contribution in mathematics? चलिए, come on. Sanwali says that she has taken. Sir, book की प्राइस इंक्रीज कर दी है। हाँ, बुक की प्राइस इंक्रीज हो गई है बेटा अब। Come on everybody, everybody has to answer it यार। Come on. एक तरफा आंसर है क्या भाई? एक तरफा आंसर, बहुत बढ़िया। A is the correct answer, ठीक है। ये यूनिवर्सिटी ऑफ कैलिफोर्निया के असिस्टेंट प्रोफेसर है रियूजेंग जैंग बार्कले यूएसए से, and he will be awarded with the 2023 Sastra Ramanujan Prize for his outstanding contribution in mathematics. चलिए next question. India's Annu Rani has won the gold medal in Asian Games 2023 in Hangzhou. She is related to which sports? ऐसे क्वेश्चंस बनते हैं भाई। मोहित बेटा कहाँ टेलीग्राम पे किया है क्या? मोहित बेटा अगर टेलीग्राम पे किया है तो एक बार वापस से मैसेज कर देना, मैं चेक कर लूंगा, ठीक है बेटा। हाँ जी, कौन से गेम से रिलेटेड है? बहुत बढ़िया, जेवलिन थ्रो से आप किसको जानते थे? नीरज चोपड़ा जी को जानते थे। मैंने आपको Current Affairs में भी बताया था कि अब नीरज चोपड़ा जी के साथ में अब किसका नाम जुड़ने वाला है? दैट इज अन्नू रानी जी, जिन्होंने गोल्ड मेडल जीता है इंडिया के लिए। क्या क्या जीता है भाई? गोल्ड मेडल जीता है इंडिया के लिए, ठीक है। चलिए बहुत बढ़िया, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आते हैं बेटा। वर्ल्ड टीचर्स डे कब मनाया जाता है? कौन से दिन वर्ल्ड टीचर्स डे मनाया जाता है? टीचर्स डे तो आपको सबको पता होगा, लेकिन वर्ल्ड टीचर्स डे कब मनाया जाता है? Yes, she is the first women जिसने गोल्ड मेडल जीता है। चलिए कम ऑन। रुचि 99% है क्लास होगी, अभी स्केड्यूल नहीं पता है मुझे, अगर होगी तो मैं उसका जो पोस्ट है वो जरूर डाल दूंगा वहां पे।
चलिए, यस, फिफ्थ सितंबर को हम मनाते हैं टीचर्स डे। एग्जैक्टली एक महीने बाद फिफ्थ October को मनाया जाता है, that is the international teachers day. ठीक है भाई, और ये इंटरनेशनल टीचर्स डे कब से मनाया जा रहा है? 1994 से। कब से मनाया जा रहा है? 1994 से। इस डे को एस्टैब्लिश किया था किसने? यूनेस्को ने। चलिए, India's Avinash Sable won the gold medal in which category of men's steeplechase at the Hangzhou Asian Games? चलिए, हाँ, आज कॉन्स्टिट्यूशन की क्लास चल रही है ना पेड में। अभी बेटा पेड के ऊपर फोकस मेरा बहुत बढ़ा हुआ है, इसलिए मैं यूट्यूब पे थोड़ा सा कम आ रहा हूँ। प्लीज ये Current Affairs का सेक्शन जो है ये तो आप लोगों के लिए मैं लेकर ही आता हूँ, बट अपार्ट फ्रॉम दिस मुझे अभी पेड के बच्चों को बहुत टाइम देने की ज़रूरत है। उनके लिए रिसर्च बहुत कर रहा हूँ मैं, उनके लिए बहुत सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं जो निकालने हैं, तो इसलिए थोड़ा सा ऑक्यूपाइड हूँ। अगर फिर भी टाइम मिला तो मैं आपके लिए क्लास लेने आऊँगा ज़रूर, ठीक है। चलिए, बहुत बढ़िया। सो बेसिकली uh, मैंने आपको इनके बारे में भी बताया था, अविनाश जी के बारे में बताया था। इन्होंने भी दो अवार्ड सबकी बार जीते हैं, एक सिल्वर जीता है और एक गोल्ड जीता है, ठीक है। सो 3000 मीटर रेस के अंदर जो है इन्होंने गोल्ड जीता है एंड uh, एक मेरे हिसाब से 5000 के अंदर भी इन्होंने जो है वो सिल्वर जीता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। Which country has recently launched its latest remote sensing satellite Yugan 3304 into space? किसने कर डाला भाई ये? अरे दिव्या वेरी वेरी लेट नहीं हो तुम, तो लेट ही मतलब बहुत जल्दी आ गई कल की क्लास के लिए। You are very quick for the next class and time पे थोड़ा अगर नहीं आओगे तो बेटा ये आपके लिए ही दिक्कत है, थोड़ा सा बी क्विक। हाँ मंथली लेकर आ रहा हूं बेटा, क्वार्टरली लेकर आ रहा हूं, जुलाई अगस्त सितंबर लेकर आ रहा हूं। चलिए कम ऑन एवरीबॉडी। यस, बहुत बढ़िया, very nice. So the correct answer is China ने अभी सेंड किया है ये, ठीक है। और सैटेलाइट का नाम क्या है? युगान 3304, ठीक है, ओके, ठीक है। चलिए, अगर आप तैयारी कर रहे हैं आपके सीयूईटी की, तो आपके लिए तो बेटा एकदम अलार्मिंग रेट टाइम है ये। मैं सीयूईटी वाले बच्चों को बिल्कुल एकदम स्ट्रिक्टली कह देना चाहता हूं कि अगर आप सीयूईटी की तैयारी कर रहे हैं और अगर आपने अभी तक अपनी तैयारी के अंदर ये सोचा है कि अभी मेरे पास टाइम है, तो बेटा सपने में रह जाओगे। जो बच्चे तैयारी कर रहे थे पिछले साल से कर रहे थे वो इतना आगे निकल जाएंगे तुम्हें पता भी नहीं चलेगा। तो प्लीज मेक श्योर कि you join in as soon as possible now. और एक या आज या कल के अंदर आपका डिस्काउंट सेशन भी होने वाला है, तो आप परचेज कर सकते हैं और कोड यूज कर सकते हैं वाई सेवन थ्री एट। अगर आपको मैं एज ए मेंटोर चाहिए जो आपको हेल्प आउट करे, just not for your studies but also apart from your studies, like क्या आपका प्लान ऑफ एक्शन होना चाहिए, किस तरीके से आगे पढ़ना है, ये सब कुछ जो है वो आपको अगर चाहिए तो उसके लिए आप Y seven three eight code use करेंगे तो ही मैं आपको मिल पाऊंगा, वरना मैं नहीं मिल पाऊंगा। That is your choice, your choice. कोई कितना भी आपको समझाने की कोशिश करे, आप साफ कह सकते हैं वाई सेवन थ्री एट का मतलब वाई सेवन थ्री एट, चाहे कम पैसा देना पड़े चाहे ज्यादा देना पड़े, मैं तो वाई सेवन थ्री एट लेके ही आऊंगा। ठीक है भाई, चलिए बस इतना ही। हाँ, आज के लिए बस इतना ही। समय की सीमा रेखा जो है वो पार हो रही है और मुझे अब जाना पड़ेगा, मुझे जाना पड़ेगा। ठीक है, ओके भाई। सर मॉक्स के अलग से सीरीज आएगी? हाँ, मॉक्स की अलग से सीरीज आएगी बिकॉज हम हार्ड कॉपी में दे रहे हैं। ठीक है, ओके, चलिए इसी के साथ लेता हूं आप लोगों से अलविदा। ठीक है, जय हिंद। मैं आपकी क्लास कितने बजे होती है बता दीजिए बेटा। मेरी क्लास करंट अफेयर की एक से दो होती है और मेरी लीगली क्लास तीन से चार होती है। ठीक है बच्चा, ओके बेटा। ये क्वेश्चंस आपको क्विज से करने होंगे। बहुत सारे वेबसाइट्स हैं जहां पे क्विज मिलते हैं आपको, डेली सर्व करिए, और अगर आप नहीं तो दृष्टि पे जा सकते हैं और Adda247 की क्विज ऐप पे जा सकते हैं जहां से आप ये प्रिपरेशंस कर सकते हैं। चलिए, love you all, take care, जय हिंद, जय भारत, बाय बाय, टेक केयर।